अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम रचना विभाग में पत्र लेखन समझने जा रहे हैं। पत्र लेखन का सही तरीका क्या है और क्या बदलाव आया है, और यह पत्र लेखन आठवीं, नौवीं, दसवीं के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण पत्र लेखन है। तो चलते हैं पत्र लेखन की ओर। चलिए देखते हैं पत्रों के प्रकार कि कौन से हैं। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम देखते हैं पत्रों के प्रकार। पत्रों के दो प्रकार होते हैं, औपचारिक पत्र और दूसरा है अनौपचारिक पत्र। औपचारिक पत्र यानी कि फॉर्मल लेटर और अनौपचारिक यानी इनफॉर्मल लेटर। औपचारिक पत्र में पत्र लिखने वाले से संबंध नहीं होता, यहाँ पर कोई संबंध नहीं दिखाया जाता है पत्र लिखने वाले से। इसमें नियमों का पालन होता है। पत्रों को लिखते समय बहुत ही सावधानी बरतनी पड़ती है और भाषा शैली भी औपचारिक होती है, यानी कि ऑफिशियल होती है। अब देखा, आगे देखें तो अनौपचारिक पत्र में पत्र लिखने वाले से गहरा संबंध होता है, इसमें नियमों का पालन नहीं होता है। पत्रों को लिखते समय सरल भाषा का प्रयोग किया जाता है। पहचान वाले, रिश्तेदार, मित्र, सहेली या यूँ कह लीजिए कि यह पत्र जो है वो घरेलू पत्र कहलाता है। औपचारिक पत्र के तीन अलग-अलग प्रकार हैं। सबसे पहला है प्रार्थना पत्र, दूसरा है कार्यालयी पत्र और तीसरा है व्यावसायिक पत्र। प्रार्थना पत्र में शिकायत, सुधार, आवेदन के लिए लिखे गए पत्र आदि हैं। कार्यालयी पत्र में सरकारी ऑफिसरों या अधिकारियों, स्कूल और कॉलेज के प्रधान अध्यापक और प्राचार्य को लिखे जाते हैं। व्यावसायिक पत्र दुकानदार, प्रकाशक, व्यापारी, कंपनी आदि को लिखे गए पत्र हैं। व्यवसाय पत्र में सामान खरीदने व बेचने अथवा रुपयों के लेन देन के लिए जो पत्र लिखे जाते हैं, यह सब है। हम केवल दो बातें महत्वपूर्ण रखते हैं, वह ध्यान में रखते हैं कि औपचारिक पत्र और अनौपचारिक पत्र जो है दोनों एक दूसरे के विरोध हैं, यानी कि अपोजिट हैं। अब वो कैसे? औपचारिक पत्र में हमें क्या करना होता है, नियमों का पालन करना होता है, जैसे कि सेवा में, फिर उसके बाद विषय आ जाता है, फिर उसके बाद हम महोदय ये वर्ड यूज़ करते हैं। तो ये सभी नियम जो है वो औपचारिक पत्र में पालन करना होता है। अनौपचारिक पत्र में घरेलू होने के कारण जब पत्र लिखते हैं तो प्यारे मित्र यह कहते हुए शुरुआत करते हैं, तो ये अनौपचारिक पत्र में आ जाता है।
तो हमने आज पत्रों के दो प्रकार देखे हैं। तो आज हम इस वीडियो में औपचारिक पत्र सीखेंगे। औपचारिक पत्र लिखते समय हमें इन बातों का, इन वाक्यों को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। कौन, किसे, कहाँ से, कहाँ, क्यों, इन वाक्यों को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। इनको याद रखने से हमें पत्र लिखने में सरलता होगी। कौन, कौन यानी लिखने वाला, जो लिख रहा है, पत्र लिख रहा है, वो होता है प्रेक्षक, तो लिखने वाला। किसे, किसे यानी पाने वाला, जिसे पत्र लिखा जाता है। कहाँ से, तो लिखने वाले का पता आएगा। कहाँ, पाने वाले का, जिसे पत्र लिखा जा रहा है उसका पता। और क्यों, क्यों यानी विषय, उस पत्र का विषय क्या है ये देखेंगे। तो पत्र लिखते समय इन शब्दों को याद रखें, कौन, किसे, कहाँ से, कहाँ, क्यों। इसे ध्यान में रखने से आपको पत्र लेखन में आसानी होगी। तो चलते हैं पत्र की ओर।
तो चलिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैंने एक क्वेश्चन, एक प्रश्न यहाँ पर लिखा है आप लोगों के लिए, वो देखते हैं। सुशील कुमार अल्पविराम 21 अल्पविराम लक्ष्मी निवास अल्पविराम महात्मा गांधी मार्ग अल्पविराम भुसावल चार दो पाँच दो शून्य एक से police inspector police station Shivaji Nagar Bhusawal चार दो पाँच दो शून्य एक को लाउड स्पीकरों के शोरों, शोर से होने वाली परेशानियों की शिकायत करते हुए पत्र लिखता है। अब छात्रों, आपने देखा होगा कि ऊपर सुशील कुमार यानी लेटर लिखने वाले ने अपना नाम लिखा है, लेटर भेजने वाले ने अपना नाम लिखा है, प्रेक्षक ने अपना नाम लिखा है। तो।